साथियों, वोट के लिए देश की संप्रभुता, देश की सुरक्षा, देश के संसाधनों और देश की सांस्कृतिक विरासत से समझौता हमारे रहते हुए कभी नहीं होगा और इसमें किसी को भी संदेह नहीं होना चाहिए। असम सिर्फ एक भूभाग नहीं है, असम सिर्फ एक भूभाग नहीं है, बल्कि अपार संसाधनों से भरा हुआ और समृद्ध संस्कृति का एक जीवंत जीता जागता प्रतीक है। यहां की परंपरा, यहां की भाषा, यहां का खान-पान, यहां के संसाधन यानी असमिया हकों को पूरी तरह संरक्षित रखते हुए सबका साथ सबका विकास के लिए सरकार पूरी तरह प्रतिबद्ध है। इसके लिए जो भी प्रावधान संविधान में, कानून में सरकार को करने पड़ेंगे वो भी किए जाएंगे। भाइयों और बहनों, इसी भावना को ध्यान में रखते हुए असमिया का जो प्राइड है, बराक वैली का प्राइड है, ब्रह्मपुत्रा वैली का प्राइड है, उसे ध्यान में रखते हुए दो दिन पहले ही सरकार ने असम के लिए एक बहुत बड़ा फैसला किया है। असम एकॉर्ड कब हुआ था आपको याद है ना? असम एकॉर्ड के क्लॉज सिक्स जो 30-35 साल से लटका हुआ था, उसको लागू करने का फैसला हमारी सरकार ने कर लिया है। इससे असम की सामाजिक, सांस्कृतिक, भाषा और विरासत को सुरक्षा, संरक्षण और सशक्त करने का मार्ग मजबूत होगा। एक उच्च स्तरीय कमेटी यहां के सभी स्टेक होल्डर्स से बात करके आगे का रास्ता साफ करेगी, रोड मैप तैयार करेगी।
आप सभी को, असम के हर नागरिक को लंबे इंतजार के बाद मिली सुरक्षा के लिए मैं सभी असम वासियों को आज रूबरू आकर के हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं। मैं फिर कहूंगा, असम के हर वर्ग, हर कोने के समग्र और संतुलित विकास के लिए भारतीय जनता पार्टी एनडीए की सरकार समर्पित है।